आपके लिए लेकर के आए हैं एक ऐसी वीडियो जहां पर आपके साथ हम डिसकस करने वाले हैं एक बहुत इंपॉर्टन टॉपिक इसलिए भी है क्योंकि अगर आप जो है बीकॉम में हो या फिर जो है बीकॉम में नहीं भी हो तो आगे चलके आप कभी न कभी जब भी अपन दोनों जो है situation से चाहे आप अपने theoretical जीज़ों में देख लीजए या फिर आप कह लीजए education के purpose से या फिर personal life में इस चीज़ को लेकर के आप ज़रूर रूबरू होगे तो यह जो आज का word है जो कि आज हमारा topic है that is B.S.C. जो कि आपके लिए समझना आज important है एक्जाम की बात करें तो एक्जाम में आप से पूछा जा सकता है कि कितने type of stock exchange available है हमारे इंडिया में तो वहाँ पे B.S.C., N.S.C. आपको यह सब के बारे में लिखना होगा second thing यहाँ पे एक short note लिखने के लिए आ सकता है एक्जाम में जहाँ पे सीधा सीधा नो बकवास सीधे काम की बात पूछी जाएगी that B.S.C. के बारे में एक short note लिखिये तो वह आपका 5 marks का question हो सकता है तो विटेज की बात करें तो 5 marks से जादा से जादा 7 marks तक यह विटेज आपका जा सकता है लेकिन उससे जादा इसके chances कम है तो आज यही हम समझने की कोशिश करेंगे देखें कई बर क्या होता है जब भी आपको कोई चीज बाई करनी होती है जिसे मुझे यह notebook बाई करनी है यह pencil बाई करनी है यह rubber band बाई करना है यह table बाई करना है यह जो clothes इस पर बिच्छा हुआ है यह बाई करना है कुछ भी मुझे बाई करना है तो मुझे जाना पड़ेगा एक मार्केट में जो भी मेरे आसपास की मार्केट होगे या जिस भी मार्केट से मैं बाई करना चाहती होगे तो जब हमारे इंडिया में स्टॉक के कॉंसेप्स आये स्टॉक का सेल पर्चीजिंग शुरू हुआ कंपनीज रिजिस्टर्ड हुई, कंपनीज की लिस्टिंग हुई तो उसके बाद क्वेशन उठा कि कंपनीज तो रिजिस्टर हो जाएंगी कंपनी की जो है शियर्स भी बेक दिये जाएंगे लेकिन यह मिलेंगे कहां या फिर इसको खरीदने के लिए कहां जाना पड़ेगा क्या पडोस वाले चटा की दुगाल पर जाकर के जो है टपरी पर जाकर के शेर्स खरीद सकते हैं जिस तरीके से कुछ पर्टिकुलर चीज़ों के अलग से मार्किट होती है जैसे कि आप अगर जाओगे तो इलेक्ट्रोनिक मार्किट कई जगे पर होती है सिर्फ इलेक्ट्रोनिक का समान मिलता है कई जगे पर सिर्फ कपड़े का मिलता है जैसे डेली में एक एरिया है जहां कत्तर मार्किट नाम की है जहां पे सिर्फ कपड़ा मिलता अलग-अलग variety का उसी तरीके से अगर आपको stock buy करने हैं तो उसके लिए आपको क्या चाहिए होता है एक particular market जहां पे आप जाकर के जो companies के shares बिकने के लिए हैं available हैं वहां जाकर के उसकी sale purchase कर सको तो वहां उस चीज के लिए एक platform चाहिए था त चेज का मतलब सिर्फ buy करना नहीं होता बलकि buy and selling दोनों include हो जाती हैं अगर आपके पास कुछ particular stocks हैं और आप उसको sell करना चाहते हो तो भी आपको market जाना पड़ेगा और sell अगर आप जो है buy करना चाहते हो तो भी आपको market जाना पड़ेगा ये कोई particular place नहीं है जहां पे आप अपना जो है अपने securities को sell purchase कर सकते हो इंडिया में दो most popular आपकी जो stock exchange है that is NSE and BSE NSE जो है वो है national stock exchange और BSE जो है Bombay stock exchange जो की Bombay में जो है स्थापित है Bombay में इसकी building है जहां पे आपने कुछ time पहले जो है 2002 के आसपास या मेरे खाल से जब एक bomb blast की situation आई थी तो उसके पा establish किया गया था 1875 में जिसको जिसका पूरा नाम है Bombay stock exchange तो BSE इसको short में बोलते हैं पूरा नाम मतलब लेना कभी कबर confusion हो जाता है तो BSE NSE करके हम ऐसे बोलते हैं तो Bombay stock exchange के नाम से इसको जाना जाता है यह Asia का पहला stock exchange है और India का leading stock exchange है Asia का first stock exchange and one of India's leading stock exchange India के भी leading stock exchange में BSE का नाम है Over the past 140 years BSE has facilitated the growth of the Indian corporate sector by providing an efficient capital raising platform कुछ पिछले सालों में पिछले 140 साल अगर इनका पुराइती हास देखे जब से यह established होई है तब से BSE ने एक अच्छी growth का facility provide कराई है कि इनको corporate sector को जो corporate sector capital raise करने के लिए अपनी shares market में लाना चाती है या बेचना ही चाती है तो उनको एक platform BSE ने provide कराया कि ठीक है यह हमारा platform है आप अपने stock लाइए यहाँ पे खरीद बेच हो जाएगी next is popularly known as BSE the Boris was established as the native share and stock brokers association यह जब 1875 में यहाँ पे इसकी स्थापना हो रही थी तो इसको पहले किस नाम से भी जाना जाता था the native share and stock brokers association BSE is a corporatist and demoralized entity now अब यह एक corporatized जो है हो चुकी है और साथी साथ demoralized भी हो चुकी है ऐसी entity बन गई है यानि एक ऐसी entity जहाँ पे आप अपने public traded company जो है अपना order कर सकते हो यहाँ पे जाकर के एक तरीके साथ कह सकते हो ऐसा structure हो गया है जहाँ पे आपके लिए easy है सब कुछ exchange करना अपनी securities का BSE provide an efficient and transparent market for trading in equity debt instrument BSE क्या करती है आपको एक efficient market provide एक ऐसी market provide करती है जहाँ पे आप efficiently और transparently जो है सब चीज़े trade कर सकते हो यह एक transparent market है पीछे से कुछ नहीं होता है कि भया पीछे वाली window से आजाओ हम आपको दर्शन करा देंगे because you are Ambani जी तो पीछे वाले दर्वाजे से आजाओ VIP दर्शन हो जाएंगे तो वो नहीं होता बलकि यहाँ पे क्या है एक transparent market है सब कुछ open available है और साथे साथ यहाँ पे trading होती है आपकी equity की, debt instruments की साथे साथ आपकी derivatives की and mutual funds की It also has a platform for trading in equities of small and medium enterprises साथे साथ small and medium enterprises के लिए भी एक platform है जहाँ पे वो अपनी trading कर सकते हैं equities में यहाँ पे more than 5,500 companies listed है on BSE और यह इसके वज़े से जो है world की number one exchange in terms of listed company भी हो गई थी तो यहाँ पे क्योंकि इतनी सारी companies BSE में listed हैं क्योंकि आप जो अपना ऐसे ही जाकर के अपने shares को sale per shares नहीं कर सकते अगर आप company हो तो company को पहले वहाँ पे registered अपने आपको list कराना पड़ता है उसके बाद ही आपके उस particular company के shares जो है BSE पे trade हो पाते हैं और BSE में 5,500 से भी जादा companies listed हैं और इसलिए वो number one जो है world का listed company सबसे जादा listed company के साथ बन गया है the company is listed on BSE command a total market capitalization of UST 1.68 trillion as of March 2015 March 2015 के approximately देखा जाए तो वहाँ पे जितने भी BSE के उपर companies listed थी उनका market capitalization था वो आपका UST का 1.68 trillion UST dollar था US dollar it is also one of the world's leading exchange ये जो है world का one of the leading exchange है ये 5th largest exchange था जब March 2015 की report आई थी for index option trading यानि index option trading के लिहाज से ये पाचवे नमबर पे आया था BSE also provide a host of another service यहाँ पे जो है BSE आपको और भी services provide करता है host करता है other services जैसे services to capital market participant के लिए जैसे risk management, clearing, settlement, market data service and education it has a global reach with customers around the world and nationwide presence यहाँ पे 24 के customers है यानि people who are trading on BSE वो वो वोल्ड में बहुत जगे पे फैले हुए है और आप जो है खुद भी आप खुद भी अगर चाहो तो BSE पे ट्रेड कर सकते हो BSE system and process are designed to safeguard market integrity, drive the growth of the Indian capital market and stimulate innovation and competition across all market segments BSE का system जो है ऐसा है process जो है ऐसे design किया गया है कि market की जो integrity है वो safeguard रहे ऐसा नहीं है कि जो है कुछ गलत पैसली लिये जा रहे है या फिर गलत तरीके से चीज़े की जा रही है ऐसा नहीं है बलकि सब open transparent है ताकि लोगों के बीच में जो investors है या जो आपके share trading करना चाह रहे है उनके दिल में भी एक जो है उसको देख करके विश्वाश बना रहे कि यहां गलत नहीं हो रहा है हम जो भी trade करेंगे easily subsidies हो जाएंगे so एक integrity बनी रहे integrity बनाए रखें growth बनी रहे capital market की growth बनी रहे साथी साथ नया नया कुछ innovation लेकर के आए ताकि जो है betterment हो हमारे market segment के लिए BSE जो है पहला जो है first exchange है इंडिया का and second in the world of world to obtain an ISO 9001-2000 certificate एक certificate जो आपका ISO होता है वो certificate लेने वाला BSE पहला exchange था इंडिया में पहला exchange इंडिया में था जिसको यह certificate मिला था और दूसरा exchange in the world जिसको यह certificate मिला था also the first exchange in the country and second in the world to receive information security management system standards और साथ ही साथ जब आपका पूरे world में जब एक system शुरू हुआ था कि कौन से security exchange जो है एक बहतर security exchange है information security management system के लिहाज से तो उस standard के according भी इसको certificate मिला था और यहाँ पे यह इंडिया का first exchange था जिसको यह certificate मिला and world का second यह था जिसको यह certificate रसीव हुआ था इसको यह certificate रसीव हुआ था इसको यह certificate रसीव हुआ था इसकी एक खुद की institute भी चलती है जहाँ पे जो है कोई भी अगर उट सीखना चाहे trading करना investment purpose से या फिर BST पे कैसे trade करते है market में share market में कैसे dealing करते हैं कैसे सब चीजे होती है कैसे जो है पुरा यह process mechanism काम करता है structure कैसे यह पुरा काम करता है इसके बारे में तो BST का एक institute है जो की short course, online course आज कल तो online course हर चगे चगे होते हैं तो यहाँ पे भी आपको कई तरीके के courses मिल जाते हैं जो BST Institute Limited के द्वारा होते है साथी साथ NSE के भी बहुत सारे ऐसे courses है जो NSE के institute मिलते है तो BST और NSE आप दोनों पे जाकर के वो चीज़े देख सकते हो अगर आप जो है कह सकते हों कि share market में अगर आपको कल को अपना future बनाना है BST also provide depository service through its central depository service Limited यानि CDSN service provide करते है depository service क्या होता है पहले share जो है paper based मिलते है तो paper आपके पास होता तो यानि आपके पास ये share है but अब क्या हो गया है shares जो है digitally form में आ गई है demate accounts में आते है तो वो एक depository service उसके लिए होनी जरूरी होती है उसी के through जो है वो सारे settlements आपका demate account में वो जो है रखता है तो वो depository service यहाँ पे कोन देता है CDSL देता है जिसका पूरा नाम है Central Depository Service Limited जो कि आपका BSC के through कहीं न कहीं provide कराया जा रहा है इसमें depository service अब मैं आपको जो है एक app में दिखाती हूँ कैसे मतलब BSC का मतलब क्या है जैसे अब मैंने एक app खोली है यहाँ पे जैसे आप trade कर सकते हो अब let's suppose मैं कोई एक particular stock उठा लेती हूँ यह stock उठा लेती हूँ PI Industry तो यहाँ पे आप देखोगे कि अगर मुझे यह buy करना है मैंने इसके buy के उपर click किया अब यहाँ पे मुझे से पूछ रहा है quantity BSC और दूसरा यहाँ पे available है NSE BSC, NSE तो यानि दो यहाँ पे main हमारे पास है BSC और NSE जहाँ पे यह company listed है यह PI Industry ने अपने आपको दोजे के list करा रखा है NSE में भी और BSC में भी तो अगर मुझे BSC से buy करना है तो मैं यहाँ पे buy करूँगी और NSE से buy करना है तो मैं यहाँ पे buy करूँगी वहीं अगर यह आपको जो है कोई और यहाँ पे check करना है let's suppose यहाँ फिर आपको इसी पे देखना है कि यहाँ पे आप देखो NSE पे इसका price है 337705 और यहीं पे अगर मैंने BSC पे price देखा तो 3374.80 तो हलका सा ही फर्क है जादा नहीं है बट यहाँ पे आप देख सकते हो कि NSE और BSC दोनों पे listed है और दोनों पे जो है नॉर्मली same price ही almost रहता है बहुत ही तुचर सा फर्क यहाँ पे दिखता है तो यह आपका होता है दो main point जहाँ पे आप buy कर सकते हो तो यह दो platform थे जहाँ पे आप market security exchange थे जहाँ पे इस company ने आपने आपको list करा रखा था तो आपके पस दो option आ रहे थे तो यह तक आज का आज का आपका concept BSC का हो थोड़ा सा clear हुआ हो थोड़ा सा भी clear हुआ होगा अगर हलका सा भी बीज भी डल गया होगा तो भी बहुत है मुझे लगता है कि इससे फिर आपके अंदर जिग्यासा बन जाएगी और आप खुद भी search करकर के चीज़े देखोगे तो आज के लिए इतना ही गाइस मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो में चुल दाएं take care of yourself and take care of your health